नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक महत्वपून जानकारी लेकर के आए आज हम सभी पीपल के पेंड के फायदों के बारे में जानते हैं हिंदु धर्म में पीपल के पेंड का बहुत महत्व होता है इसे ना केवल धर्म संसार से जोड़ा गया है बलकि वनस्पति विज्ञान और आयुर्वेद के अनुसार भी पीपल का पेंड कई तरह से फायदेमंद माना गया है हम बता रहे हैं पीपल के पेंड से होने वाले ऐसे ही कुछ एक स्वास्थे लाभों के बारे में सबसे पहला सांस की अगर आपको तकलीफ है तो सांस संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या में पीपल का पेंड आपके लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है इसके लिए पीपल के पेंड की छाल का अंदूरूनी हिस्सा निकाल कर सुखा लिजिए सुखे हुए इस भाग का चून बना कर खाने से सांस संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं इसके अलावा इसके पत्तों को दूध में उबाल कर पीने से भी दमा में लाप मिलता है नमबर टू गैस या कब्ज पीपल के पत्तों का प्रियोग कब्ज या गैस की समस्या में दवा के तोर पर किया जाता है इसे पित्त नाशक भी माना जाता है इसलिए पेट की समस्याओं में इसका प्रियोग लाप्रद होता है इसके ताजे पत्तों के रस निकाल कर सुब पीपल की दातुन करने से दांत मजबूत होते हैं और दांतों में दर्द की समस्या समाप्त हो जाती है इसके अलावा 10 ग्राम पीपल की छाल, कथा और 2 ग्राम काली मिर्च को बारीक पीस कर बनाए हुए मंजन का अगर आप दांतों के लिए प्रयोग करते हैं तो दांतों से जुड़ी हुई हर एक समस्या दूर हो जाती है नमबर 4 विश का प्रभाव किसी जहरीले जीव जनतों द्वारा काट लेने पर अगर समय पर कोई चिकित्सा मौजूद नहीं हो तब पीपल के पत्ते कारास थोड़ी थोड़ी देर में पिलाने पर विश का असर कम होने लग तो अचा पर होने वाली समस्याओं जैसे कि दाद, खाज, खुजली में पीपल के कुमल पत्तों को खाना या इसका कारा भना कर पीना लाफदायक होता है इसके अलावा फूड़ी फूनसी जैसी समस्या होने पर भी पीपल की छाल को घिस कर लगाने से फायदा होता है नमबर सिक्स घाव होने पर शरीर की किसी हिस्से में घाव हो जाने पर पीपल के पत्तों का गर्म लेप लगाने से घाव सुखने में मदद मिलती है इसके अलावा प्रती दिन इस लेप का प्रयोग करने एवं पीपल की छाल का लेप करने से घाव जल्दी भर जाता है और जलन भी नहीं होती है. नमबर सेविन, जुकाम में, सर्दी जुकाम जैसी समस्या में भी पीपल लाबदायक होता है. पीपल के पत्तों को छाओं में सुखा कर मिश्री के साथ इसका कारा बना कर पीने से काफी लाब होता है. इससे जुकाम जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है. नमबर एट, तवचा के लिए, तवचा का रंग निखारने के लिए भी पीपल की छाल का लेप या इसके पत्तों का प्रयोग किया जा सकता है. इसके अलावा यह तवचा की जुर्यों को कम करने में भी मदद करता है. पीपल की ताजी जड़ को भिंगो कर तवचा पर इसका लेप करने से जुर्यां कम होने लगती हैं. नमबर नाइन, तनाव कम करे. पीपल एंटियोक्सिडेंट से भरपूर होता है. इसके कुमल पत्तों को नियमित रूप से चबाने पर तनाव में कमी होती हैं और बढ़ती उम्र का असर भी कम दिखाई देता है. नमबर टेन, नकसीर में. नकसीर फूतने की समस्या होने पर पीपल के ताजे पत्तों को तोड़कर उसका रस निकाल कर नाक में डालने से बहुत फायदा होता है. इसके अलवा इसके पत्तों को मसल कर सुँखने से भी नकसीर में आराम होता है. नमबर इलेविन, फटी हुई एनिया होतो. एडियों के फटने की समस्या में भी पीपल आपकी काफी मदद करेगा फटी हुई एडियों पर पीपल के पत्तों का दूध निकाल कर लगाने से कुछ ही दिनों में फटी हुई एडिया ठीक हो जाती हैं और तालू नरम पड़ जाते हैं 12. पीलिया में पीलिया हो जाने पर पीपल के तीन से चार नए पत्तों के रस में मिश्री मिला कर बनाए गए शर्बत को पीना बेहत फायदे मंद होता है इसे तीन से पांच दिन तक दिन में दो दो बार देने से लाप होता है पीलिया रोग दूर हो जाता है नमबर थार्टिन हकलाना पीपल के पके हुए फ़लों को सुखा कर बनाए गए चुन को शहद के साथ सिवन करने से हकलाने की समस्या दूर होती है और वानी में सुधार होता है तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि स्वसन संबंधे रोगों से लेकर के अन्य कई बिमारियों को दूर करने में पीपल का उपयोग होता आ रहा है आप सबसे बड़ी बात के वैग्यानिकों के द्वारा ये भी जानते हैं कि पीपल एक ऐसा पोधा होता है जो दिन रात आपको ऑक्सिजन देता है जिसके सहारे हमारी स्वस्षन क्रिया चलती है हम जिसके सहारे जिन्दा है यू कहें तो ये थे आज के हमारी जानकारी दोस्तों आप सभी के लिए पीपल के पोधे से जुड़ी हुई अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछे कोहर महत्वपूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों